बंधी गठरिया, सिमटा तिरपाल, उखड़े पड़े बम्बू और सड़क किनारे एक के ऊपर एक कुर्सियों के खड़े गट्ठर और लाउडस्पीकर पर बजते पंजाबी गानों के साथ शुक्रवार को सिंघू बॉर्डर का नजारा किसी जो है खत्म हुए मेले जैसा था। सरकार के आश्वासन और संयुक्त किसान मोर्चा के आंदोलन उठाने के ऐलान के बाद करीब एक साल से ज्यादा वक्त के बाद दिल्ली की सीमाओं से किसानों की वापसी का दौर शुरू हो गया है। बाकी बचे हुए किसान आज गाजे बाजे के साथ अपनी जीत का जश्न मनाते हुए विजय रैलियां निकालेंगे और अपने घरों की ओर निकल जाएंगे। जश्न में शामिल होने के लिए पंजाब और हरियाणा से करीब 500 ट्रैक्टर ट्रॉलियों के साथ किसान कुंडली पहुंचे। सुबह सबसे पहले किसान अरदास करेंगे। आपको बता दें इसके बाद करीब दो घंटे तक लंगर चलाया जाएगा। लंगर के तुरंत बाद जुलूस के रूप में किसानों के जत्थे वहां से रवाना हो जाएंगे। संयुक्त किसान मोर्चा ने वीरवार को सरकार के साथ सहमति बनने के बाद आंदोलन स्थगित करने की घोषणा की थी और शनिवार से वापसी का ऐलान किया था। बॉर्डर पर बचे किसानों ने सामान की पैकिंग का काम भी पूरा कर लिया है और वो रवाना होने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। शनिवार सुबह के समय किसानों का प्रस्थान शुरू हो जाएगा, लेकिन इससे पहले अरदास और लंगर का आयोजन किया जाएगा। ऐसे में आपको बता दें कि जीटी रोड पर जाम की आशंका को देखते हुए किसानों ने अलग-अलग जत्थों में निकलने का फैसला किया है। तो यानी कि एक साल बाद अब किसानों की घर वापसी पूरी तरह से होनी शुरू हो गई है। हालांकि कल भी आपको बता दें कि दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर्स पर विजय दिवस किसानों ने मनाया, क्योंकि किसान इसे बहुत बड़ी अपनी जीत मान रहे हैं कि सरकार उनके आगे झुक गई, सरकार के आगे उन्होंने जो कुछ मांगे रखी थी उन मांगों पर सरकार पूरी तरह से मान गई। तो अब ये विजय दिवस के रूप में मनाकर किसान अब अपने अपने घर लौटेंगे। साथ ही आपको ये भी बता दें कि जो बचे कुछ किसान हैं वो आज विजय दिवस मनाएंगे और रैली निकालते हुए जत्थों के साथ अपने अपने घर के लिए वहां से रवाना हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर्स पर ही लंगर का आयोजन भी किया जाएगा, जिसके बाद किसान जो है नाचते गाते हुए विजय जुलूस निकालते हुए अपने अपने घर चले जाएंगे।